ये हम बना रहे हैं विदाउट ऑयल शाही आलू। तो देखिए इसको क्या किया, आलू बॉईल कर लिए, एकदम ओवर कुक नहीं किया हुआ है ये। थोड़ा सा दही, दो चम्मच हल्दी, धनिया, मिर्ची, नमक और garam masala के साथ इसको कोट कर 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं और जब तक ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। इधर एक पैन रख दिया, इसमें थोड़ा garam masala है, दालचीनी का टुकड़ा, खड़ी इलायची बड़ी वाली है, एक हरी इलायची, ये पाँच सात काली मिर्ची के दाने, एक स्टार अनीस, दो लौंग, ये जायपत्री और दो तेज पत्ता। थोड़ा सा जीरा डाल लेते हैं, उसको थोड़ा रोस्ट कर लेते हैं एक बार। इसमें अब दो तीन कली लहसुन की कुटी हुई डाल देंगे इसमें, और ये दो प्याज की प्यूरी है ये डाल रहे, ये थोड़े से कड़ी पत्ते डाल रही हूँ। ये मसाला रोस्ट हो रहा है जब तक एक बॉयल आलू है, इसमें एक कप दही है, इसको ग्राइंड कर लेते हैं एक बार। आधी कप फ्रेश मलाई है, इसको भी ग्राइंड कर लेते हैं। ये प्याज सिक रहा है, इसके साथ ही टमाटर की प्यूरी है, तो सेकते जाएंगे धीरे धीरे। पूरी प्यूरी डाल देते हैं इसमें, इसको अच्छे से भुनने देंगे सूखते तक एकदम। टमाटर सिक गए हैं, इसमें अब ये marinate किया हुआ जो आलू है ये डाल देते हैं। तो एक बार इसके साथ मिक्स कर लेंगे। तीन चार मिनट इसको भुनने देते हैं। मसाला कच्चा डाला हुआ था ना मैरिनेशन में, सब सिक जाने देते हैं। ये मसाले सिक गए हैं, इसमें जो एक आलू और वो दही को ग्राइंड करके रखे थे वो डाल देते हैं। दो चम्मच ये काजू, मखाना और मगज खसखस पिसा हुआ है ड्राई रोस्ट, इसको डाल लेते हैं। ये थोड़ा सा अमचूर का पाउडर है और ये मलाई जो आधी कप फेंट के रखे हैं वो सब डाल के इसको अब पकने देंगे थोड़ी देर के लिए। ये गर्म पानी एक कप डाल रही हूँ और ये kasuri methi है, रोस्टेड है, हाथों से क्रश कर लिए इसको। थोड़ा सा नमक ग्रेवी के हिसाब से डालेंगे। इसको अभी दस मिनट सिम पे रख के ढक के पकने देंगे इसको। देखिए सब्जी रेडी हो गई है। इसमें से ये खड़े मसाले निकाल देंगे, इसका flavour सब में आ गया है। ये सब्जी हो गई है, इसको सर्व कर लेते हैं। ये विदाउट ऑयल शाही आलू रेडी है, aloo dum की सब्जी। इसको मैं विनेगर वाले अनियन के साथ सर्व करी हूँ। आपको अच्छी लगेगी सब्जी, आप एक बार बनाकर ज़रूर देखिए। आपको रेसिपी पसंद आती है तो हमारे चैनल को फॉलो करें। Thank you.